नमस्कार, राम राम किसान भाइयों, Tez Haryana एग्रीकल्चर के सेगमेंट में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम बात करेंगे एक ऐसे इनोवेटेड आइडिया के साथ खेती करने वाले हरियाणा के गुरुग्राम के किसान सतीश की, जो prakrtikkheti करके भी लाखों का मुनाफा कमा रहे हैं। और आज के दौर में भले ही किसान पेस्टिसाइड की तरफ भाग रहे हो, लेकिन नेचुरली जो एक प्राकृतिक विधि के साथ जो खेती की जाती है, आ, उसमें भी किसान अब टेक्निक के साथ, एडवांस टेक्निक के साथ, जिसमें सरकार भी आपको सब्सिडी दे रही है, काफी अच्छा काम कर रहे हैं, नाम कमा रहे हैं और मोटा मुनाफा भी कमा रहे हैं। और ये हैं prakrtikkheti से लाखों का मुनाफा कमाने वाले गुरुग्राम के प्रगतिशील किसान सतीश। देश में prakrtikkheti का चलन अब बढ़ने लगा है और इन्हीं किसानों में शुमार हो चले हैं सतीश कुमार, जो कि गुरुग्राम स्थित अपने फार्म पर फल सब्जियों की prakrtikkheti कर रहे हैं और इनको मंडी में भी नहीं जाना पड़ता है। सबसे अच्छी बात यह है कि इनकी एडवांस बुकिंग जो नॉर्मल रेट होते हैं, इनको दुगने रेट में इनके फल हैं वो आम चीकू की बात करें वो बिकते हैं और ये, अ, घर बैठे अपनी कमाई कर रहे हैं। सतीश कुमार ने खेती की लागत को कम करने और अ-, अतिरिक्त आय कमाने के लिए फार्म पर पॉन्ड बनाया है और सोलर पैनल भी लगवाए हैं। फार्म पर ज्यादातर कृषि कार्यों के लिए वो ट्रैक्टर आधारित कृषि यंत्र उपकरणों का ही इस्तेमाल करते हैं। और हरियाणा बागवानी विभाग के मुताबिक भी गुरुग्राम के प्रगतिशील किसान सतीश कुमार खुद को शहरी किसान मानते हैं और एडवांस तकनीक को अपनाने में विश्वास रखते हैं। पिछले कई सालों से सतीश कुमार हैं वो सब्जी और फलों की खेती कर रहे हैं। बागवानी विभाग से मिली जानकारी और सहयोग से उनकी खेती में मुनाफा हो रहा है। ये खुद वो सतीश कुमार भी एक मीडिया रिपोर्ट में बता रहे हैं। खुद सतीश कुमार का मानना है कि खेती ही एक ऐसा काम है जिसमें यदि कोई एक बार लग जाए तो अ, सालों साल कुछ नया सीख सकता है। बताते हैं कि एडवांस रहने से ही पूरी कोशिश करते हैं, क्योंकि चीज हमने 10 साल पहले खेती में अपनाई थी, हो सकता है वो 10 साल अपडेट होकर आए और हमारी मेहनत को और मुनाफा बढ़ा दे। और हरियाणा बागवानी विभाग की एक रिपोर्ट के मुताबिक सतीश कुमार बताते हैं कि गांव में रहकर खेती किसानी करने के साथ साथ हमारी पूरी कोशिश रहती है कि सोशल मीडिया, यूट्यूब और इंटरनेट टीवी या फिर सरकारी संस्थान बागवानी विभाग से लगातार मैं संपर्क में रहता हूं और अच्छी जानकारी लेता रहता हूं। गाय के गोबर से जीवामृत, बीजामृत, घनामृत, बचे हुए गोबर से वर्मी कंपोस्ट और, अ, कंपोस्ट और वर्मी वॉश से भी निकाला जाता है। सतीश बताते हैं कि केमिकल का इस्तेमाल एक लिमिट तक ही सही रहता है, लेकिन प्रकृति में बैलेंस बनाए रखने के लिए prakrtikkheti ही सही है। और बागवानी में स्केटिंग और मल्चिंग, जिस पर आपको सब्सिडी भी सरकार दे रही है, वो विधि से सब्जियां उगाते हैं और खेती के अन्य खेती के मुकाबले में 3 से 4 गुना ज्यादा वो उनको मुनाफा मिलता है। और दिल्ली के करीब भी फल सब्जियों की डिमांड रहती है, उनका नाम बहुत शुमार है और वो बताते हैं कि मार्केटिंग के लिए बाजार में भटकना नहीं पड़ता है, बल्कि एडवांस बुकिंग मिल जाती है। खेत का आम एक सौ चालीस रुपये किलो उनका बिकता है और चीकू 80 से 100 रुपये, क्योंकि वो प्राकृतिक नेचुरली है, उसमें कोई साइड इफेक्ट नहीं है, क्योंकि उसके अंदर कोई भी खाद का इस्तेमाल नहीं होता है जो पेस्टिसाइड होती है। एडवांस बुकिंग होती है। दूसरे फार्म पर भी 10 से 12 पेड़ हैं, जिनमें से 5 पेड़ बड़े हैं। प्रगतिशील किसान सतीश कुमार बताते हैं कि एक सीजन में करीब सत्तर हजार के वो आम मात्र 5-7 पेड़ों से बेच लेते हैं। सतीश कुमार अपनी सफलता का श्रेय भी टेक्निक को देते हैं, एडवांस तकनीक को देते हैं और वो बेहद खुश हैं क्योंकि इनकम वो अपनी 3-4 गुना बढ़ा चुके हैं। तो इस वीडियो के जरिए मैंने एक इनोवेटिव किसान की उस लाइफलाइन को उठाने का प्रयास किया है, उन किसान भाइयों के हौसले को बढ़ाने के लिए जो ज्यादा नहीं बल्कि थोड़ी-थोड़ी करके प्राकृतिक खेती को कर रहे हैं। इस खेती में आपको मुनाफा थोड़ा लेट शुरू होता है। मान लीजिए आपने अगर नेचुरली तरीके से अगर एक एकड़ में कणक भी बो दी है कि आप बिना रे स्प्रे के, पेस्टिसाइड के बिना आप गेहूं का उत्पादन लेना चाहते हैं, तो हो सकता है पहले साल आपको मुश्किल से 15-20 मन कणक मिले, दूसरे साल आपकी बढ़ेगी, तीसरे साल बढ़ेगी, तो नेचुरली 3-4 साल के बाद आपकी खेती में इजाफा होता है और वो गेहूं निश्चित तौर पर बहुत बड़े महंगे दाम पर बिकती है। इसके लिए लोग सर्च करते रहते हैं कि हमें ऐसी खेती की गेहूं चाहिए जो प्राकृतिक हो, जिसमें सिर्फ वर्मी कंपोस्ट खाद का ही इस्तेमाल किया गया हो। तो मैं उम्मीद करता हूं हमारे जो किसान भाई प्राकृतिक खेती कर रहे हैं उनके लिए ये वीडियो बड़ी लाभदायक रहने वाली है। बहुत बहुत शुक्रिया। आप चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक को फॉलो करें। शुक्रिया।